हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर आप अपने free fire में टॉपअप करने जा रहे हैं और उसमें अगर आप अपना debit card या फिर Credit Card के जरिए टॉपअप करना चाहते हैं तो जैसे ही आप उसमें अपना नंबर डालते होंगे तो ये तो आपको दिखाई नहीं देगा, तो स्क्रीनशॉट मैं लेकर के रखा हूँ। तो इस तरीके का कुछ एरर आपको दिखाई देता होगा, तो इसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। आपका हंड्रेड परसेंट टॉपअप हो जाएगा और ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है आपके कार्ड नंबर के साथ, इसके बारे में भी मैं आप सभी को बताऊंगा। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं, हम अपना कार्ड नंबर डालते हैं तो उसमें invalid और unsupported form of payment ऐसे करके एरर क्यों आता है। तो ये एरर आता है दोस्तों अगर हम लोग का रुपे कार्ड रहता है, क्योंकि free fire में रुपे कार्ड सपोर्ट नहीं करता है। रुपे जो है इंडियन पेमेंट के लिए यूज किया जाता है, मतलब अधिकतर यहीं का सपोर्ट करता है। और जो वीज़ा कार्ड होता है और मास्टर कार्ड होता है ये सभी रहते हैं इंटरनेशनल, और free fire जो है दूसरे देश का है, मतलब सभी कंट्री में अवेलेबल है, तो सभी की तरफ से टॉपअप करने के लिए इसी कारण से इसमें रुपे कार्ड को सपोर्ट नहीं दिया गया है। इसमें सिर्फ वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड को यूज किया जाता है, ये सभी इंटरनेशनल होता है। और हम जितने भी बैंक में अकाउंट खोलाते हैं तो स्टार्टिंग level का जो ATM card रहता है, debit card, वो रुपे ही दिया जाता है। और उससे ज़्यादा का अगर लेना चाहेंगे तो उसमें हम लोग का मेंटेनेंस भी ज़्यादा लगता है, मास्टर कार्ड और वीज़ा कार्ड का मेंटेनेंस ज़्यादा लगता है। ये सभी प्राइवेट बैंक में ज़्यादा मिलता है तो उसमें मेंटेनेंस ज़्यादा लगता है। इसी कारण से इंडिया में अधिकतर लोग रुपे कार्ड ही यूज करते हैं और इसी कारण से आप इसमें नंबर डालते हैं और सपोर्ट नहीं करता, इसीलिए invalid नंबर बताया जाता है। तो इसको सॉल्व कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। एकदम सिंपल तरीका है। अगर आप टॉपअप करना चाहते हैं और आपके पास रुपे कार्ड ही है तो आपको free fire को सबसे पहले क्लोज कर देना है। यहाँ पर से free fire को क्लोज करने के बाद आपको अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है फ़ोनपे नाम से। तो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। आपका इससे बैंक अकाउंट लिंक हो या ना हो इससे कोई भी मतलब नहीं है, बस आपको इसको डाउनलोड कर लेना है और सिंपल अपना मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी के थ्रू इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद नीचे स्लाइड कीजिए तो यहाँ पर एक सी आल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। सी आल पे क्लिक करने के बाद नीचे फिर से आएंगे तो यहाँ पर गूगल पे करके एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें आपको चले जाना है। और उसके बाद यहाँ पर जितने का आप टॉपअप करना चाहते हैं उस अमाउंट को यहाँ पर डालना है। दस रुपये से कम आप नहीं डाल सकते, दस रुपये से लेकर के आप जितना भी डालना चाहें डाल सकते हैं। तो दस रुपये से पाँच हज़ार तक का लिमिट है इसमें, तो दस रुपये आपको कम से कम डालना ही पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे मैं दस रुपये डाल लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर पे का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, इसमें से debit card भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं। और यहाँ पर debit card का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको आपको क्लिक कर लेना है। इसको क्लिक करने के बाद आपको अपना कार्ड नंबर डालना है और उसमें का सी वी वी जो नंबर रहता है पीछे तरफ उसको आपको डालना है। तो ये सभी आपको फिल कर लेना है। तो देख लीजिए मेरा स्टेट बैंक का रुपे कार्ड है और वो भी इसमें सपोर्ट कर रहा है। मैं पहले से ही ऐड कर चुका हूँ, इसीलिए कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, लेकिन मेरा रुपे कार्ड ही है और इसमें सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो आपको डाल लेना है सिंपली और उसके बाद पे का ऑप्शन हाईलाइट होगा तो पे के ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर से आपको रिडीम कोड परचेस कर लेना है गूगल पे का। अब रिडीम कोड परचेस करने के बाद जो नंबर रहेगा उसमें आपका रिडीम कोड आ जाएगा, जो नंबर इसमें डाले रहेंगे आप, मतलब फ़ोन पे रजिस्ट्रेशन के समय जो नंबर रहेगा। और फ़ोन पे पे भी आपको यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, आप हिस्ट्री पे जाएंगे तो रिडीम कोड दिखाई देगा। इस दोनों जगह से आप इसको कॉपी कर लीजिए अपने रिडीम कोड को। रिडीम कोड को कॉपी करने के बाद आपको फिर से अपना free fire ओपन करना है। free fire ओपन करने के बाद दोस्तों जितने का आप रिडीम कोड परचेस किए हैं, जितने का आप टॉपअप करना चाहते हैं, जैसे मैं एटी रुपीज़ का टॉपअप करना चाहता था तो हमको एटी रुपीज़ का ही रिडीम कोड परचेस करना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पर एटी पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका मैं ऑप्शन आएगा, इसमें स्टेट बैंक लिखा हुआ है क्योंकि मैं इसको ऐड किया हुआ हूँ। ऐसा कोई भी बैंक का से रिलेटेड आपके में ऑप्शन आएगा उसको आपको क्लिक कर लेना है। उसको क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर रिडीम कोड का एक ऑप्शन आ जाएगा, तो रिडीम कोड को आपको क्लिक कर लेना है। रिडीम कोड पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका ईमेल आईडी दिखाई देगा जो गूगल पे पे डला हुआ है, गूगल प्ले पे, ठीक है। तो इस वाले ईमेल आईडी का आपको पासवर्ड पता होना चाहिए। आपको पासवर्ड पता रहेगा क्योंकि फर्स्ट टाइम जब आप इसमें टॉपअप करने आएंगे तो इसका पासवर्ड डालने के लिए बोलेगा। मैं पहले डाल चुका हूँ इसलिए वो सब नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर डायरेक्ट कोड का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर अपना रिडीम कोड को डालना है। पहले पासवर्ड डालना है और उसके बाद फिर एड्रेस वगैरह कुछ कुछ मांगता है तो वो सबको फिल कर देना है। बस पासवर्ड इंपॉर्टेंट होता है, बाकी सबको आप गलत भी भरेंगे तब भी चल जाता है, लेकिन आपको अपना जीमेल आईडी का पासवर्ड पता होना चाहिए, ठीक है। शुरू में आपसे वही सब पूछेगा। वो सब पूछने के बाद यहाँ पर आपको सिंपल अपना रिडीम कोड डाल देना है और जो रिडीम कोड रहेगा उसको डालने के बाद यहाँ पर रिडीम का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका payment सक्सेसफुल हो जाएगा और अस्सी रुपये का आपका टॉपअप कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आप rupye debit card से टॉपअप करना चाहते हैं और ऐसा कोई एरर आ रहा है तो इस तरीके को आप अपना सकते हैं, आपका टॉपअप हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। सो आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.